क्यारे विद्यातियों इस वाल्यूम में आपको स्वागत हैं हाद हम कुछ कुश्चिन्स और लगवाएंगा और देखी इसमें सबस्वरी खास्थियत है प्रूब टेट 2 जिए सब्सक्राइब देखी अब दो पहले साइं इसकार एकस्वर इसमें लगाने की साइन स्कॉर एकस्वरी है तो क्या करेंगे 1 by 4 4 sin square x cos square x 1 by 4 4 sin square x cos square x 1 by 4 2 sin x cos x ka whole square right 1 by 4 sin square 2 x sin 2 x ka whole square sin square 2 x sin square x ka formula होता 1 minus cos 2 x 1 2 sin square 2 x ka होगा 1 minus cos 4 x 1 2 क्यों sin square x का ज़र होता है 1 minus cos 2 x 2 x 2 x 4 x होगा 1 अपान 8 1 का होगा x cos 4 x का sin 4 x 1 4 plus 1 अपान sin square x cos square x dx minus 2 square 2 x plus c एकोशन पहले भी आप्षाल भी भी हो आप क्या करते थे कि 1 को sin square x plus cos square x लिए ते थे ति अलग लग कर दे थे ति अब हमको इसके नुसार चलना है तो ध्यान दिजेगा तो 1 upon sin square x cos square x इसको आप ऐसे कर सकते हो 1 upon देखिए ध्यान दिजेगा 4 का गुड़ा 4 का डिवाइड करें जो 4 1 upon 4 sin square x cos square x अभी इसको sin 2x का whole square होगा 2 sin x cos x का whole square sin square 2x हो जाएगा क्या हो जाएगा उपर आएगा तो cos square 2x से क्या होगा माइनस को टू एक्स अबान टू तो माइनस टू का टू एक्स दूस कोशन ए कॉस क्यूब एक्स डी एक्स का इंटिगर ले होगा आप कॉस क्यूब एक्स का पहले भी कियो कास 3 अक्स के पार्मोरी में इन डिफिनिट इंटिगर ने यही खासी यह तरक्त्यू कि अलग अलग तरीकों से भी सवाल हल कर सकते हो जब मतलब में ध्याम दीजेगा कॉस क्यूब एक्स को कॉस 3 एक्स से भी कर सकते हो तो यहां देखिए दूसरा आएक तो और कॉस क्यूब एक्स कर देखिए एक तरीका और कॉस क्यूब एक्स कर देखिए एक तरीका और कॉस क्यूब एक्स कर देखिए एक तरीका और कॉस क X को T मान ले जिए, तो cos X dx dt हो जाए हो, 1-t² dt, 1-t, t²-t³3, sin x-sin³x³3, plus c, देखी बच्चों, एक कुश्यन है, sin x-sin² dx, तो बहुत आसान है, पहली भी आप लगा चुप यहाने इसको, क्या करेंगे, sin x-sin², let sin x-sin², 1-t²-t, 2-t, so let t dt, t³, t³2, plus c, sin x-sin², x-sin², y², plus c, एगला कुश्यन है, log x-s², 1-x dx, यह प्रोब करना है, आप देखी, log x-s², क्वानल एक्सथी एपशाइं सिद्ट मुणाल उप्मों सब़ुए उरेको क्तिए गाट這些 inteवह तक supplies 2x cube upon x square plus 1 का whole square dx है, देखिए इसका भी प्रूब करना, 2x cube upon x square plus 1 का whole square है, पहले भी आपका ही style question की हो, तो ये देखिए x square plus 1 को अगर हम की मानेंगे 2x dx होगा, इसको मुपर देखिए कैसे change करेंगा, है रपच्छा ध्यान देगा, x square into 2x dx, अब क्या करेंगे, लिट x square plus 1 square root t, x square root t minus 1, तो भी x square का मान भी रखना पड़ेगा, तो ये होज़ा है 2x dx dt, तब देखिए x square की value t minus 1, इसकी value dt, अब 1t square, अलगा तो इस t अब 1t square, minus 1 अब 1t square, कर देखिए, तो 1 upon t को जाएगा, रॉग आप t, इसका minus 1 upon t plus हो जाएगा, तो t की value क्या है, x square plus 1, 1 upon x square plus 1 plus c, तो अब देखिए कैसे करेंगे, x square plus x square है, तो लेक्ट, a square plus x square is equal to t, 2x dx dt, तो 2x dx dt, तो लेक्ट, 2x dx, तो लेक्ट, देखिए 2, टो लेक्ट, ऊब 1 by 2, लॉग टी टी की वेलू रग दीजिए लॉग A स्क्राइब प्लस लेकिन लॉग 10 की पौर X प्लस X की पौर 7 लाना जाहिद से बात इसी कुर्टी मादना है आप देख भी रहे हुए 10 की पौर X का 10 की पौर X लाग 10 बेसी X की पौर 7 का 7 X की पौर 6 तो हम लोग क्या करेंगे ले 10 की पौर X प्लस X की पौर 7 लाग 10 बेसी प्लस 7 X की पौर 6 X D H D T 2 परोजाएगे D T अबान T क्या मनेगे लोग T प्लस C लोग 10 की पौर X प्लस X की पौर 7 प्लस अब यहां महां रखते हैं साइन अलफा प्लस T अपान साइन देखिए गाई कुश्चन बीटी साइन अलफा कौस्टी प्लस कौस अलफा साइन अपान साइन अलग अलग करते हैं बच्चों साइन अलफा कौस्टी अपान साइन टी प्लस कौस अलफा बाहर साइन टी अपान साइन टी वन नीटी राइट ध्यान समझेगा अब देखिए वन टी टी के टी होगा साइन अलफा कौस्टी कि और लॉग कौस्टी हो जाए दो अझा साइन साइनल्फा कौस्टी की अलबार मौस्टी कडूस्ट कौस्ट अलफा थीढ़न साइन इस फ्लस कौस्ट नम retard प्लस प्रफ हो गया कश्चना प्लस E की पॉइट 2X यहां देखे E की पॉइट 2X का हो इसकार हो जाएगा E की पॉइट 2X को उन्टी मा लेंगे तो क्या हो जाएगे E की पॉइट 2X DT तुपर जाएगे DT अपान वन प्लस T स्कार 10 इन्वर्श्टी T की बेली ओर दीजे 10 इन्वर्श E की पॉइट 2X प्लस लाग X का होलिस्कार माने HDX है रूप करना है आपको ऐसे करेंगे कि 1 प्लस लाग X का होलिस्कार अपान HDX तो 1 प्लस लाग X का होटी मानेंगे तो 1 प्लस लाग X का होलिस्कार अपान HDX होजाएगे DT होजाएगो अच्विए हम T स्कार DT थी T स्कार DT क्योंकि 1 प्लस लाग X T होगे T स्कार DX अबार अबार इन्वर्श E DT होगे तो इसका होगे TQ पान 3 प्लस C प्लस लाग X का होलिस्कार अबार अबार इन्वर्श E अब पुना करेंगे 1 dx dt, तो 1 upon x plus 1 dx हो गया है 2 dt, क्यों, क्यों रूटी x plus 1 में, रूटी x plus 1 बड़ा हुआ, x plus 1 हो गया, अब क्या हो जाएगा, आपको लाग, रूटी x plus 1 dx, अब इन तो हो जाएगा, ती 1 upon x plus 1 dx हो गया है 2 dt, तो हो जाएगे 2 t dt, t क्यों हो जाएगा, t square by 2, t की value रग दीजिए, लाग, रूटी x plus 1 का होल square plus, पॉर्डन क्विश्चन है, 1 upon x plus रूटी x dx, देकि रूटी x plus 1 को इसका बड़ती माना गया, तो भी तिसी लॉग आया है, जाएग दी बात है, रूटी x को कामन लेना पड़ेगा, आपको तमीद बनेगा रूटी x plus 1, अब रूटी x plus 1 को टी मानेंगे, तो हो जाएगा, 1 upon 2 root x dx, देकि तो 1 upon root x dx, देकि तो 1 upon root x dx, 1 upon root x dx, देकि 1 upon t, 2 dt, 2 log t, 2 log t, 2 log t, t value रगी है, 2 log root x plus 1 plus, cos कोई लाग x upon x dx, 1 by 4, 2 log x plus sin, 2 log x plus c, आप देकि, cos square log x upon x dx, बच्चों देखिए, लाग x को उन्ती मानेंगे, तो 1 upon x dx हो जाएगे dt, फिर बनेगा आपका, cos square t dt, पहले भी आप cos square t का कि यह हो क्या होता है, 1 plus cos 2t upon 2, 1 by 2, 1 का होगा t, cos 2t का sin 2t upon 2, अब हो जाएगा क्या, यहाँ वे देखिए sin 2t upon 2 होजाएगा, तो 2 चाहे lcm लेज़ें, तो 1 upon 4 हो जाएगा, 2t plus sin 2t, अब t की value रहती है, 1 upon 4, 2 log x plus sin 2 log x plus sin, साइन 10 inverse x upon 1 plus x square dx है, तो sin 10 inverse x, देखि, 10 inverse x का derivative तिकरा है आपको, 10 inverse x कुरती मानेंगे, 1 upon 1 plus x square dx dt, तो मिलेगा आपको क्या, sin 2t dt, minus cos 2 plus c, minus cos 10 inverse x, plus c, कुर्चन है यह देखिए, 1 upon root x plus 2 plus root x plus 1 है, यह कैसे आप integrate करेंगे, देखिए, कुर्चन, 1 upon root x plus 2 plus root x plus 1 है, तो क्या करेंगे, इसमें plus है तो minus का गुड़ाद रहेंगे, तो root x plus 2 minus root x plus 2, तो इस राइट, उपर हो जाएगा, रूट x plus 2 minus root x plus 1 है, निचे x plus 2 minus x minus 1 है, हो जाएगा, x plus 2 की पाउर 1 by 2, minus x plus 1 की पाउर 1 by 2, नों समझ सकते हैं, इसको टी मानेंगे, तो 1 by 2 है, x plus 2 की पाउर 3 by 2, अबान 3 by 2, इसका differentiation करेंगे, तो 1 आएगा, कोई दिक्कत नहीं, यहां भी देखी, x plus 1 की पाउर 3 by 2, बान 3 by 2, अबे 2 by 3 बच्चों, काम लेजिए, x plus 2 की पाउर 3 by 2, minus x plus 1 की पाउर 3 by 2, प्लस, देखी बच्चों, एक कुश्यों, देखी और पाउर है, इसकों लोग ऐसे लिखनेंगे, sin square x, रूट cos x, sin x dx, राइट, और sin square x को क्या लिख सकते हैं, 1 minus cos square x, रूट cos x, sin x dx, cos x कुट्टी मानेंगे, माइनस sin x dx dt हो जाएगा, तो sin x dx हो जाएगा, माइनस dt, जान रखिएगा, माइनस dt, अब इधर हो जाएगा, 1 minus t square, रूट t, माइनस dt, माइनस कार्ड एप अलर जाएगा, t square minus 1, रूट t हो जाएगा, dt, अब t की पाउर 2, 1 by 2 है, बाग तो हो जाएगा, t की पाउर 5 by 2, 7 by 2, t की पाउर 3 by 2, 2 by 7, t की पाउर 5 by 2, cos x की पाउर 7 by 2, 2 by 3, cos x की पाउर 3 by 2, plus c. झाल झाल